कि आप बोलते हैं कि खुद को खुश रखना बहुत मुश्किल है मतलब कई बार सर नेगिटिविटी ती आ जाती है बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती है कि हम अपने आपको ना खुश नहीं रख पाते हैं मतलब एक टाइम के बाद थोड़ी प्रॉब्लम्स जैसे आपको देख अगर आपको एक्टिंग करूं तो आपको किसे पता कि मैं अच्टिंग कर रहा है या खुश हो सकता है तो यह सवाल का जो जवाब है वो यह है कि आप हमेशा खुश नहीं रह सकते हैं लाइफ में अपस औडाउं आएंगे और खुशी को अगर समझना है तो दुख को भी स दुनिया में खुश रहने से असान और कुछ नहीं है दुनिया में लेकिन on the other hand क्योंकि यह इतना असान है इतना simple है तो इसलिए हम इसको बड़ी असानी से let go कर देते हैं तो जैसी मैं आपको बताऊंगा खुश कैसे रहते हैं आप कोगे अच्छ बस इतना ही है क्योंकि ए complicated answer ढूंडते रहते हैं और ऐसा लगता है कि पुटन ही क्या हो जाएगा उससे और इस चक्कर में भटक जाते हैं जैसे for example अभी हम सब सांस ले रहे हैं कितना important है हमारे लिए बहुत important है कभी इसके बार में सोचते हो कभी भी सोचते हो नहीं सोचते है कितनी बड़ी चीज़ सांस ले रहे हो तब नहीं जब सांस नहीं आ रही है जब सांस ले रहे हो तो इसकी importance को देख सको इसको खुशी बोलते हैं इसको gratitude बोलते हैं इसको बोलते हैं जो है उसको देख लेना आपको एक shortcut बता हूँ आप लोगो को खुश होने का अभी खुश हो जोगे सारे के सारे पागल हो जाओगे, जुमने लग जाओगे, नाचोगे, कुदोगे, कपड़े-अपड़े, फाड़ लोगे अपने मतलब, साथ वाले के बाल-वाल नोच दोगे, एक बाद माइक देदो, मैं आपको बताता हूँ, देखने, अभी खुश हो जाओगे, एक मिनिट के अंदर-अंदर, देखो, आँख बंद करो, सारे के सारे, अब इमाजिन करो, कि आपके पास में जो भी कुछ है, जो आपको बहुत प्यारा है, हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो, हो सकता है, कुछ लोग हो, भाई-बेन हो, कुछ फ्रेंड्स हो, कुछ चीजे हो, एक घर है, चाय किराय का है, चाय अपना है, तीनो टाइम का खाना मिल रहा है, बहुत कुछ है आपके पास में, इमाजिन करो, कि कल सुबह आप उठते हो, और वो सब गया, सब गया, उसमें से एक भी चीज नहीं है आपके पास में, जो भी अभी है, कोई इंसान नहीं है, सब गया, अब आप रो रहे हो, चीख रहे हो, चिला रहे हो, भगवान से माँग रहे हो, कि हे भगवान, जो भी मुझसे चिन गया है, वो मुझे वापिस कर दे, और भगवान ने आपकी सुन ली, और आपको सब कुछ वापिस कर दिया, आख खोल सकते हो, कैसा फील हो रहा है, अब लगा कि आपके पास में क्या है, तो जब वो चीज छिन जाती है, तब हमें उसकी इंपोर्टेंस पता लगती है, माँ है, बाप है, भाई है, बहन है, दोस्त है, एक घर है, एक comfortable life है, पता नहीं क्या-क्या है, पट इसकी को इंपोर्टेंस ही नहीं, अगर इसकी इंपोर्टेंस आपको समझ आ जाए, उस सबके रहते हुए ही, इसको खुशी बोलते हैं, उसके चले जाने के बाद आपको समझ आए, तो इसको दुख बोलते हैं, से लहाँ बोलते हैं, क्सक्ता इस को थारे लaving है, झाल